तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आपके साथ भी यही प्रॉब्लम है आप अपने कीवोड में आप टाइपिंग कुछ और करते हैं और इस पेस देने के बाद आपका जो टाइपिंग किया हुआ वर्ड होता है वो आपका गलत हो जाता है यानि कि ज जैसे आपने हेलो गुड मौर्निंग आप लिखा हुआ है तो वहाँ पर जब आप इस पेस देते हैं लिखते वक्त और आपका आटोमेटिक गलत हो जाता है और आप जल्दी में मैसेज सेंड कर देते हैं तो आपका मैसेज गलत सेंड हो जाता है तो यहाँ प्रॉब्लम को कुछ send कर देते हैं। और आपके friend के पास चला जाता है। और बाद में आप देखते हैं तो उसे आप delete करते हैं या हो सकता है कहीँ, ऐसी जगह भेज दें जहाँ से आपका delete ही नहोरा आपके सामने ये problem अगर आता है आपके keynote में तो आसानी से आप हटा सकते हैं आसानी से आप इस problem को बंद कर सकते हैं जो आप इस video के अंदर देखने वाले हैं कि आखिरकार कैसे हटाएंगे तो जैसे कि सबसे पहले आपको करना क्या है आपके पास जो भी keyword हो keyword होने के बाद यहाँ पर आपको एक setting का icon मिल जाता है keyword में यहाँ पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक setting मिल जाएगा देखने को मिलेगा यहाँ पर auto correction तो यहाँ पर आपको इस setting को बंद कर देना है जब आप इस setting को यहाँ से बंद कर देते हैं तो आप आपके keyword में कोई भी problem नहीं होगा जब आप space देंगे जो आप word लिखेंगे वही आपका word रहेगा अगर मालीजे यह setting आपको यहां से नहीं मिलती है तब अपने phone में setting को open करेंगे तो हम यहां से setting को open करेंगे उसके बाद यहां पर आपको search करेंगे keyboard जैसे आप यहां पर keyword सर्च करते हैं आपक पर click कर देना है इस पर click करने के बाद आपके सामने सारे keyword आजाएंगे आप यहां पर आपको यह मिल जाएगा default आपके सामने इस पर click करना है और यहां पर आपको मिलेगा keyword आप इस पर click कर देंगे इस पर click करने के बाद वही setting आपके सामने आजाएगा और यहां से भी आप इस setting को apply कर पाएंगे अपने phone में तो इस problem को आप इस तरीके से solve कर सकते हैं अगर आप word कोई और type करते हैं और space देने पर आपका word गलत हो जाता है तो problem आप solve कर सकते हैं मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना ही पूरा देखने के लिए आपका बहुत पहुत धन्वाद